हाय फैमिली, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और नए हफ्ते की शुरुआत यहाँ अच्छी होती तो नहीं दिख रही है, लेकिन क्या करें, काम है, करना पड़ता है, आपको बताना पड़ता है, हालात कैसे भी हों, सिचुएशन कैसी भी हो। यहाँ पर अभी bitcoin दोबारे से सरक गया है सोलह हज़ार डॉलर के नीचे, लेकिन ये आपको पता होना चाहिए कि ये हुआ क्यों और क्यों ये प्रेशर बन रहा है। ये हम सबको पहले से पता था कि FTX का जो ये कांड हुआ है ये इतनी आसानी से हमारा पीछा छोड़ने वाला नहीं है। और अभी हम तो फिर भी चलो FTX से ज़्यादातर लोग बाहर हैं, लेकिन जो FTX के अंदर हैं, मतलब जिन्होंने अपना फंड विड्रॉ नहीं किया या FTX token को होल्ड करके बैठे हैं, उसको अभी भी ट्रेड कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा दुख मुझे उन सब के लिए होता है कि इतनी वार्निंग, रेड फ्लैग मिलने के बाद भी लोग जो है उसके अंदर अभी भी ट्रेड कर रहे हैं। और उससे हालात जो सबसे बुरे हैं, जिनके लिए सबसे ज़्यादा दुखी हूँ मैं आज, यहाँ पर उनके वॉलेट्स के अंदर, FTX के अंदर उन्होंने अभी भी विड्रॉ नहीं किया और फंड्स वहाँ रखे हुए हैं। यहाँ पर उसके बारे में अगर बात करता हूँ तो एक्सपर्ट का कहना है कि हो सकता है कई साल लग जाए, साल या कई दशक भी लग जाए वहाँ से उनको अपना फंड निकालने में या निकलते निकलते। एक अगर पॉजिटिव साइड देखूं इस चीज़ को लेके, पॉजिटिव तो खैर कुछ है नहीं, लेकिन एक बात बताऊं आपको, मैट गॉक्स दो हज़ार चार, दो हज़ार चौदह के अंदर माफ़ कीजिएगा हैक हुआ था और उसके बाद आज तक वहाँ पर लगभग साढ़े छः लाख bitcoin की बात कहते हैं, वो सारी चीज़ें हुई थी या उनके कंपनी वालों ने खुद किया था, और आज तक उनके जो क्रेडिटर्स हैं उनको पैसे वापस नहीं मिले हैं, bitcoin वापस नहीं मिले हैं। अगर मैं उस एंगल से देखूं तो उस टाइम पे bitcoin का प्राइस कितना था, लगभग दो सौ तीन सौ डॉलर, और आज भी बात करता हूं तो लगभग सोलह हज़ार डॉलर, और पीक पे पहुंच गया था लगभग सत्तर हज़ार डॉलर। अगर उनकी <laughs> इन्वेस्टमेंट के हिसाब से देखें तो जो उनके पैसे हैं अगर उनमें से कुछ पोर्शन में मिलता है तो भी उनको कई गुना ज़्यादा अपना पैसा मिलता है। अब यहाँ पर लोग अगर दस बीस साल लग जाएं FTX के अंदर उनके क्रेडिटर्स को पैसा वापस मिलने के अंदर, तो हो सकता है कुछ मिलियंस के अंदर bitcoin हो और उनकी किस्मत चमक जाए। लेकिन क्या करें, चीज़ें प्रैक्टिकली सोचनी चाहिए और ये चीज़ें हमें रियलाइज़ होनी चाहिए कि सालों और दशकों लग सकते हैं। इसको आठ दस साल होने वाले हैं मैकगॉस वाले को, और आज तक अभी तक नहीं पता कि लोगों को पैसा कब मिलेगा। इसलिए कहते हैं अपने ताले की चाबी आप अपने पास रखो। लेकिन यहाँ पर ये वीडियो बनाने का पर्पज़ ये है कि अभी क्या न्यूज़ निकल के आई है वो भी आपको पता होनी चाहिए।
हम सबको पता था कि इंडोनेशिया बाली के अंदर जी ट्वेंटी की समिट या मीटिंग थी, जिसके अंदर दुनिया के जो टॉप ट्वेंटी कंट्रीज़ हैं, टॉप ट्वेंटी इकनॉमी हैं, उनकी जो रिप्रेजेंटेटिव हैं, प्रेसिडेंट हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने मिलके जो भी दुनिया के अंदर जो भी इश्यूज़ होते हैं उसके ऊपर वो बात करते हैं, अपनी बात रखते हैं और कुछ सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करते हैं और फ्यूचर की प्लानिंग करते हैं। अब यहाँ पर एक बड़ी बात निकल के आई कि वहाँ पे Cryptocurrency को लेके भी डिस्कशन हुआ होगा और यहाँ पर आज जो Cryptocurrency मार्केट हफ्ते की शुरुआत में ही पैनिक के अंदर दिख रही है, जो बाइडन जो कि यूएसए के प्रेसिडेंट है, उनकी तरफ से एक स्टेटमेंट निकल के आई है। उन्होंने अपनी वेबसाइट जो वाइट हाउस की वेबसाइट है उसके अंदर स्टेटमेंट दी है। तो मोटा-मोटा आपको उसको पढ़ के बता देता हूँ ताकि आपको उसका आइडिया लग जाए। और इस आपको पता है यूएसए के कहीं से भी और, और यूएसए के प्रेसिडेंट को स्टेटमेंट Cryptocurrency को लेके दें, bitcoin को लेके दें, तो और जाहिर सी बात है अगर अच्छी बात पॉजिटिव नहीं बोली तो मार्केट के अंदर प्रेशर देखने को मिलेगा। और रात को हमें ज़्यादा लगता है कि हो सकता है शाम तक आते आते और ज़्यादा प्रेशर देखने को मिले। घबराना नहीं है, चीज़ों को समझना है। और ये एफटीएक्स का जिन इतनी आसानी से जो है बाहर जो है हमारे हमारी ज़िंदगी से बाहर जाने वाला नहीं है, Cryptocurrency मार्केट से बाहर जाने वाला नहीं है। अब यहाँ पर इनका जो स्टेटमेंट के अंदर उन्होंने जो जी ट्वेंटी लीडर्स जब हुए उनकी जो स्टेटमेंट सारी निकल के आई जो उन्होंने वाइट हाउस की अपनी वेबसाइट पे लिखी है, it is critical to build public awareness of risk. जो क्रिटिकल सिचुएशन है कि यहाँ पर पब्लिक को अवेयर किया जाए रिस्क, और जो रेगुलेटरी सबसे इशू है कि स्ट्रिक्ट जो है रेगुलेशंस लेके आए जाएं। और स्ट्रिक्ट रेगुलेशंस की बात करें ग्लोबली, अगर यही बात हम आपसे लगातार कर रहे थे कि मान लो अगर एफटीएक्स जैसा एक्सचेंज जो है ख़त्म हो गया है, डिफ़ॉल्ट हो गया है, आने वाले टाइम के अंदर और जो है इश्यूज़ दूसरे Exchanges पे निकल के आ सकते हैं, तो गवर्नमेंट जो है स्ट्रिक्ट एक्शन ले सकती हैं या कुछ स्ट्रिक्ट रेगुलेशंस निकल के आ सकते हैं। और वही चीज़ अभी हमें फ़िलहाल होती यहाँ पे दिख रही है और आने वाले टाइम के अंदर दुनिया के अंदर स्ट्रिक्ट रेगुलेशंस आते दिखेंगे। एक तरह से अच्छा भी है ओवरऑल सिचुएशन को देखें कि लोग जो है ऐसे जो Exchanges हैं वो लोगों का फ़ायदा नहीं उठा पाएंगे, लाखों करोड़ों रुपए डकार नहीं जाएंगे। लेकिन दूसरी तरह से लगते हैं कि कहीं ना कहीं जो ट्रेड करने में लोगों को जो है इनकन्वीनियंस होगी। तो दोनों चीज़ें होती हैं, लेकिन एक तरह से हम कहते हैं रेगुलेशन स्ट्रिक्ट होते हैं, लोगों का पैसा ना मरे वो प्रायोरिटी होनी चाहिए सबसे पहले सबके लिए। तो इसकी वजह से फ़िलहाल हमें पैनिक देखने को मिल रहा है इस स्टेटमेंट की वजह से, जो उन्होंने बोला है कि जी ट्वेंटी के अंदर हमने डिस्कस भी किया था और हम जो है इस पे बात कर रहे हैं कि थोड़ा स्ट्रिक्ट जो है और रेगुलेशंस लिए जाएं एफटीएक्स के इस कांड के बाद के अंदर। और यही चीज़ जो है आपको अभी स्क्रीन पे भी दिख रही होगी।
दूसरा पैनिक जो <laughs> ट्रिगर किया, कल की बात करते हैं, हम सबको पता है वो भी रिलेटेड एफ टी एक्स से ही है। F T X, F T X ही चल रहा है। आप भी बोलते होगे यार कब ये ख़त्म होगा एफ टी एक्स की। लगातार फ्यूचर के अंदर आपको बहुत सारी चीज़ें सुनने को मिलेंगी और सुनने को मिल ही रही हैं। और वो भी एफ टी एक्स का आपको याद होगा, पहले वो बैंक्रप्सी के लिए फाइल किया और उसके बाद जो है हैक की न्यूज़ निकल के आई। अब वो हैकर जो है लगभग इकतीस हज़ार बिट जो है इथीरियम उसने डंप किए bitcoin के अंदर कन्वर्ट करने के लिए, और bitcoin के अंदर कन्वर्ट किया उसने। और यही चीज़ की वजह से हमें इथीरियम के प्राइस के अंदर एकदम से सडन जो है फॉल डंप देखने को मिला। और इकतीस हज़ार इथीरियम कोई छोटा मोटा अमाउंट नहीं होता है। यहाँ पे दो थ्योरी चल रही हैं। सबसे पहली थ्योरी है कि वो हैकर है, और दूसरा है कि बहामास की जो जहाँ पे वो लोकेटेड थे उनकी जो रेगुलेटरी अथॉरिटी है उन्होंने अपने पास वो फंड्स ट्रांसफ़र कर, जो है कराए थे, जिसको हम हैक समझ रहे थे। लेकिन दोनों अलग बात हैं, अभी तक ये चीज़ कंफर्म नहीं है। कहने की बात क्या है, अभी भी यही चीज़ निकल के आ रही है कि कुछ फंड्स तो हैक हुए थे और कुछ जो है बाकी के जो बचे हुए हैं वो जो बहामास की अथॉरिटी है उसने अपने पास में ट्रांसफ़र करा लिए थे। लेकिन अब एफ टी एक्स की बात करते हैं, जो ऑन चेन डाटा जो सामने निकल के आया है, लगभग पंद्रह मिलियन इथीरियम जो है डॉलर के, वो तीस मिनट के अंदर हमें जो है डंप देखने को मिला और दो सौ सत्तर मिलियन अभी भी इथीरियम डॉलर वर्थ की इथीरियम अभी भी मेन वॉलेट के अंदर है। अब यहाँ पे हैकर कर क्या रहा है कि जो वन इंच या जूस जो दूसरे डिसेंट्रलाइज Exchanges होते हैं उनके थ्रू वो डंप करने की कोशिश कर रहा है। सुनने में आया कि नल एड्रेस पे उसने ट्रांसफ़र कर दिए जो bitcoin थे इथीरियम के। लेकिन इसका क्या लॉजिक है, अगर डंप भी हो रहा है और ज़ीरो भी हो रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें कैलकुलेशन टेक्निकली मैं यहाँ नहीं समझाऊंगा, लेकिन यहाँ पर आपको बात समझने की है कि लगातार फाइनली क्या होगा। यहाँ पे टोर्नेडो आपको याद होगा एक करके था, जिसके अंदर क्या होता है वो वॉलेट के अंदर भेजो तो रैंडमली किसी को भी बाद में पता नहीं चलेगा कि कौन सा एड्रेस पे क्या bitcoin गया, किस इतने सारे bitcoin को जो है या इतने सारी cryptocurrency के अंदर वो फैला देता है कि एड्रेसेस के अंदर कि ट्रेस करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। फाइनली ये अगर ऐसा हुआ तो आने वाले टाइम के अंदर ये ट्रेस करना बड़ा मुश्किल होगा। लेकिन जो Exchanges हैं वो बहुत ही सीरियसली वॉच कर रहे हैं कि एक गलती हो, कुछ फंड ट्रांसफ़र हो और वो ट्रैक कर पाएँ कि ये हैकर कौन है। इसके ऊपर भी जो है Exchanges की नज़र है, हम सबकी भी नज़र है। दूसरा रीज़न ये था कि जो हमने इथीरियम के अंदर डंप देखा, ऑब्वियस सी बात है, और इसी की वजह से हमें Cryptocurrency मार्केट के ऊपर भी प्रेशर देखने को मिल रहा है। ये दो बड़े रीज़न निकल के आए जिसकी वजह से फ़िलहाल अभी हमें जो है डंप देखने को मिल रहा है। <clears throat> अब टेक्निकली भी बात कर लेते हैं। हो हेलो, SNM याद है ना आपको, कल हमने वीडियो में बताया भी था कि भैया बारह डॉलर भी चले जाए तो निकल जाना, डबल भी हो जाए तो भी विश्वास मत करना।
ये पाँच छः हज़ार परसेंट बढ़ गया कोई कॉइन जिसकी वैल्यू सौ परसेंट बढ़ने की ना हो, तो ये आप समझ सकते हो कितनी बड़ी मैनिपुलेशन मार्केट के अंदर होती है और इस टाइम पे लगभग एक डेढ़ डॉलर के आसपास ही चल रहा है। इसलिए कहते हैं समझदारी करना, इमोशंस के साथ नहीं बहना चाहिए। प्रॉफिट बुक करो अगर आप हो, और ऐसे बर्निंग ट्रेंड के अंदर तो कभी भी सवार नहीं होना चाहिए। उम्मीद करता हूँ बहुत सारे लोगों को हमारी वीडियो ने बचाया होगा। bitcoin के लिए अगर टेक्निकली बात करता हूं तो सोलह हज़ार डॉलर से ये ऊपर दोबारा चल रहा है। उम्मीद करते हैं अभी फ़िलहाल के लिए सपोर्ट है लगभग पंद्रह हज़ार आठ सौ डॉलर और दूसरी सपोर्ट निकल के आती है पंद्रह हज़ार चार सौ डॉलर। अगर इन दो लेवल पे भी मेंटेन करता है और ये न्यूज़ के अंदर रात को जब यूरोपियन और अमेरिकन मार्केट खुलेंगी प्रेशर नहीं देखने को मिलता है, तो उम्मीद करते हैं, वही कहते हैं आ आस आस है तो सांस है। अब वो आस ही जो है हमें लग रही है कि सोलह हज़ार पंद्रह हज़ार डॉलर से ऊपर ये मेंटेन करता है या यहाँ पे एक्यूमुलेशन बन रही है। जैसा कि कल की वीडियो में आपको बताया था कि 200 एम ए से के नीचे ये कर रहा है और जब भी ऐसा हुआ है तो तीन में से चार बार ऐसे मौके आए कि आपने एक अच्छा खासा प्रॉफिट बनाया। तो यहाँ पर अगर जब भी डिप में मिल रहा है एक्यूमुलेट करने में कोई हर्ज नहीं है, अगर आपका विजन थोड़ा एक दो साल का है। अगर शॉर्ट टर्म में देखते हैं तो रेजिस्टेंस है फिलहाल पाँच सौ डॉलर, उसके बाद निकल के आती है अट्ठारह हज़ार सौ डॉलर, फिर निकल के आता है उन्नीस हज़ार पचास डॉलर।
सोलह हज़ार।
तो ये तीन लेवल शॉर्ट टर्म के अंदर आपके लिए यहाँ पे वॉच करने के हैं। और इथीरियम के अंदर भी मैं आपको टेक्निकली बता दूं कि इम्पॉर्टेंट बात क्या है, इथीरियम इस टाइम पे अपनी जो एक सपोर्ट है इम्पॉर्टेंट उसको टेस्ट कर रहा है, जो कि आती है लगभग एक हज़ार पचास। अगर यहाँ पे आता है तो एक एंट्री बनती है। और अगर आप देखते हो कि फ़िलहाल के लिए जो रेजिस्टेंस है इसका या टारगेट लेके चल सकते हो वो है बारह सौ डॉलर, उसके बाद आता है लगभग तेरह सौ साठ डॉलर और फिर एक इंपॉर्टेंट टारगेट पंद्रह सौ डॉलर आता है। हज़ार डॉलर के नीचे आ जाए तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी ये जो है आपके लिए एंट्री की हो सकती है। और हैकर अगर और डंप करता है या चीज़ सिचुएशन ख़राब होती है तो ये हज़ार डॉलर के नीचे भी आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन उससे परेशान नहीं होना है। इन चीज़ों से जो है जब भी डिप आते हैं तो इनका मौके का फ़ायदा उठाना है। और कल की वीडियो के अंदर हमने तीन कॉइन शेयर किए थे। Safepal, Safepal के अंदर आपकी एंट्री अब बन गई होगी उम्मीद करता हूँ। आपको बोल रहे थे पीक पे नहीं फंसना है, नीचे आए हमारे रेट पे आए तो हम लेंगे। Safepal के अंदर आपको आधे डॉलर के आसपास एंट्री मिल रही है, फिर 0.45 डॉलर और उसके बाद 0.4 डॉलर अगर आपको ये मिलता है, ये तीन एंट्री आप लीजिएगा, लंबे समय में एक अच्छा आपको रिटर्न देके जाएंगी। दूसरा कॉइन है हमारा Oax, अगर वो नीचे आए, अभी भी उसके अंदर बहुत फ्लक्चुएशन देखने को मिल रही होगी, एक्साइटमेंट में लोग कह रहे होंगे मैं एंट्री ले लूँ, अभी एंट्री नहीं लेनी, लगभग ये 600 सटोसी के आसपास आएगा तो हम एंट्री लेंगे। और तीसरा कॉइन था आपका Qlc, उसके अंदर 120 130 सटोसी के आसपास आए तो ही एंट्री लेना। फ्लक्चुएशन बहुत है, लोग घुसना चाहते हैं, कमाना चाहते हैं, लेकिन आपने गलती नहीं करनी है। ये तीन कॉइन हमारे रेट पे आ रहे हैं, एस Safepal तो आ गया है, दूसरे दो कॉइन्स अगर आते हैं तो आप इसके अंदर ज़रूर एंट्री बनाने की कोशिश करना और यहाँ पे आप कुछ ना कुछ इसके अंदर जो है कमा पाओगे, ऐसी मुझे उम्मीद है। तो दोस्तों ओवरऑल सिचुएशन ये है, परेशान नहीं होना है, चीज़ें डेवलप हो रही हैं। FTX का जो कांड है वो इतनी आसानी से हमारा पीछा छोड़ने वाला नहीं है, लेकिन हाँ विजन क्लियर है, फोकस्ड हो आप, आने वाले टाइम के अंदर जो है आपके लिए अच्छा ही होगा, लेकिन यहाँ पे समय थोड़ा ज़्यादा लग सकता है, बस इसके लिए आपको तैयार रहना है। और पूरा का पूरा पोर्टफोलियो कभी cryptocurrency के अंदर मत रखो। और वही कहते हैं ना कि एक जो बकेट के अंदर, बास्केट के अंदर सारे के सारे अंडे आपको नहीं रखने चाहिए, चाहे वो फाइनेंशियल मार्केट हो, स्टॉक मार्केट हो, एफडी हो या आपकी cryptocurrency bitcoin हो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, अभी के लिए मैं विदा लेता हूँ। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करके जाइएगा, शेयर कर दीजिएगा ट्विटर, Telegram, व्हाट्सएप जहाँ आपका मन करो। चैनल पहली बार चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करके जाइएगा। अभी के लिए विदा लेता हूँ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। एक मात्र आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।